हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्रोग्राम jyotish gyan में। मैं हूं आपके साथ मोनिका ग्रोवर। हमेशा की तरह स्टूडियो में आज भी मौजूद हैं हमारे साथ हमारे बेहद खास मेहमान, जी हाँ, the famous palmist, astrologer and vastu expert professor Dharmendra Sharma ji. आइए उनका स्वागत करते हैं। नमस्कार सर।
नमस्कार
सर, आज मिथुन राशि के लिए आपसे जानना चाहते हैं कि नवंबर मंथ को बेहतर बनाने के लिए मिथुन राशि के जातक अपनी राशि अनुसार क्या उपाय अपनाएं।
जी। आइए दर्शकों को बात करते हैं आपकी राशि से संबंधित कुछ विशेष उपायों के बारे में। हम पिछले कई महीनों से आपकी राशि के कुछ विशेष उपाय आपको हम बताते आ रहे हैं, ठीक है। अब देखिए कि आपकी राशि का उपाय है। अब आपकी राशि का संबंध बुध ग्रह से है, बुध ग्रह का संबंध हरे रंग से है, तो कहने का मतलब हमें हरा रंग बुधवार के दिन यूज करना चाहिए। पिछले महीने कुछ उपाय थोड़ा सा लेट बताए गए, इसलिए इस बार एडवांस हम चलना चाहते हैं। आपकी राशि एक विशाल राशि है। बुधवार के संबंध में बहुत सारे उपाय आपकी राशि से बनते हैं। आपकी मिथुन राशि, लाखों जातक संसार में मिथुन राशि, राशि के हैं, इसलिए मैं नहीं चाहता कि आपकी राशि इस महीने क्या होगा उस महीने क्या होगा, मैं बताना नहीं चाहता, क्योंकि सबके साथ एक सा नहीं हो सकता, ये तो एक तुक्का सा लगता। लेकिन आप अपनी राशि से संबंधित क्या विशेष उपाय करें, थोड़ा बात समझ में आता। तो आइए हम नवंबर के महीने में क्या विशेष उपाय करेंगे जिन जातकों की मिथुन राशि है। ध्यान से सुने आज के उपाय, क्योंकि पिछली बार आपकी शिकायत थी कि सर उपाय इस बार लेट बताए गए, तो अब आप नोट कर लीजिएगा। आपकी राशि है मिथुन, स्वामी बुध, रंग हरा। क्या करना है हमें? मूंग की दाल सब जानते हैं, साबुत वाली, साबुत मूंग की दाल के 27 दाने ले लें। कितने? 27 दाने। बुधवार की रात्रि को अपने सिराहने रख करके सोवें या किसी हरे रंग के कागज में बांध लें और सिराहने रख करके सोएं। और सुबह सुबह जब उठें, सुबह सुबह जब उठें आप, ये बुधवार की रात को दाने रखने, मंगलवार की रात को नहीं रखने। सुबह सुबह जब आप उठें तो उसमें और दाल हरी मिला लें या बाजरा ले लें, कम से कम 300 ग्राम। बाजरा थोड़ा पक्षी आराम से खा लेता है, वो 27 दाने और बाजरा पक्षी को डाल के आए, भले ही बृहस्पतिवार का दिन हो, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा हम नवंबर के 2 या 3 बुधवार करें, बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। और यदि आप थोड़ा खर्च ज़्यादा कर लें, आप मंगल की रात को भी ऐसा कर लें और मंगल की रात ऐसा करेंगे, बुधवार की सुबह भी आप पक्षियों को डालाएं और गुरुवार की सुबह भी आप डालाएं, अति उत्तम। बस ये समझ लो फिर आधी किलो 300 दूनी 600 ग्राम बाजरा आपका लगेगा, इतना आपको खर्च करना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं। बुधवार की सुबह सुबह जिस समय सूर्य उदय होते हैं उसके 1 घंटे के दरमियान हरा धागा जो हमारे हार्ट से होता हुआ पेट तक आवे, ऐसा धागा हम पहन सकते हैं। आजकल तो रेशमी धागे भी आते हैं, अंदर पता भी नहीं लगेगा हमने क्या पहना है, वो आप धारण करें। या दाहिने हाथ की कलाई पर हरा धागा 3 तार 3 बार लपेट करके पहन लें। केवल बुधवार के दिन इतना कर लें, बाद में उसको हम खोल सकते हैं। जिनकी राशि मिथुन है, आप जिनकी राशि जन्म की मिथुन है वो ये उपाय कर सकते हैं। सेकेंडली, जिनको पुकारते नाम से ये राशि बनती है वो जातक ये उपाय कर सकते हैं। हमें पूर्ण विश्वास है आपको लाभ जरूर होगा। आगे बढ़ते हैं, एक उपाय आपको हम और बताते हैं। घर के अंदर बुधवार के दिन खास तौर से मनी प्लांट लगाएं, और वैसे भी घर के अंदर मनी प्लांट लगना शुभ होता है और अच्छा रहता है। लेकिन दिशा सुन लीजिए इसकी साहब, कई बार आप दिशा सही से चूज नहीं कर पाते, चयनित नहीं कर पाते। दिशा कौन सी? नॉर्थ की तरफ हम हरे रंग का ये प्लांट किसी कांच की शीशी में, जानते ही हैं पानी भर के मनी प्लांट लगाया जाता है। बेल चाहे लंबी हो छोटी हो कैसी भी हो, लेकिन बुधवार के दिन चाहे मंगलवार की रात को ले आएं, उसको कहीं भी एक तरफ रख दें घर में, लेकिन बुधवार की सुबह जिनकी मिथुन राशि है वो उत्तर की दिशा में उस शीशी को या उस पोट को वहाँ रखें, मनी प्लांट के किसी कॉर्नर में कहीं भी जहाँ आपको लगता। बाद में चाहे उसको दिन में, मतलब बुधवार के बाद चाहे उसको घर के किसी भी डायरेक्शन में जहाँ आपको सही लगे रख सकते हैं। लेकिन जल दिशा और पौधों की दिशा अगर घर में रखे जाते हैं तो उत्तर दिशा अच्छी मानी जाती है, और ख़ासतौर से जल पर प्रपात्र जितना भी होता है वो उत्तर दिशा में शुभ रहता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। तोता है आपके पास, कंठी वाला तोता, तोते के गले में जो कंठी होती है ऐसा तोता, उसको हरी मिर्च का सेवन कराएं। ये मैं कन्या राशि के लिए भी ये उपाय बताऊंगा। तो उसको हरे रंग का, हरे रंग की मिर्च खिलाएं।
बहुत अच्छा लाभ मिलता है। वैसे भी तोता मिर्च बड़ा चरपटा लेकर के खाता, तोते के लिए मिर्च फलीभूत होती है, अच्छी होती है। किन्नर को कम से कम साठ रुपया बुधवार के दिन दे दीजिए, है ना। एक या दो या तीन बुधवार किन्नर को साठ रुपया बुधवार के दिन दे दीजिए, ईश्वर की कृपा आपको मिलेगी। किन्नर होना चाहिए, बनावटी किन्नर नहीं, किन्नर होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। बुधवार के दिन आप एक काम और कर सकते हैं, हरे रंग की शीशी में जल भर दें, थोड़ा बहुत सूर्य की धूप लगावें और वो जल आप अपने पीने में काम ला सकते हैं। शारीरिक दृष्टि से भी अच्छा है, मानसिक दृष्टि से भी वो हरा जल अच्छा है और बुध की दृष्टि से भी आपकी राशि के स्वामी बुध हैं, इस दृष्टि से भी ये जल आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। जिनके घर में गंगा जल है, जिनके घर में गुरुद्वारे का जल है, जिनके घर में आबे जमजम है, किसी भी तरह का आपके घर में जल है, उस जल का बुधवार की सुबह आप जरूर थोड़ा सा सेवन करें, बहुत अच्छा इससे आपको लाभ मिलेगा। भाई ऊपर वाले की उसमें एक शक्ति होती है, है ना, तो आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। और यदि हरे रंग की शीशी में वो तनिक सा जल डाल लें, थोड़ा सा, बाकी आम प्लेन जल भर लें और सूर्य की रोशनी में एक दो घंटा रख के फिर उस जल को सेवन किया जाए तो ये अमृत बन जाता है, एक तरह से दवाई औषधि बन जाती है। इससे भी आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। कभी समय रहा तो आपको औषधि बनाने का एक विशेष तरीका भी हम जल के लिए बताएंगे। घुटनों की समस्या, आंखों की समस्या, नाना भांति के रोग, इस प्रकार के विभिन्न प्रकार के जल बना करके दूर किए जा सकते हैं। ये बहुत श्योरिटी वाली बात है, लेकिन वो ज़रा लंबा प्रोसीजर होता है उस जल को बनाने का, बनाने का वो समय रहा आपको ज़रूर हम बताएंगे। एक उपाय लास्ट और आपके लिए, सरस्वती का चित्र और गणपति का चित्र, गणपति और सरस्वती का चित्र किसी भी मंदिर में जाके, चाहे छोटे-छोटे जो चित्र कहीं अच्छी साफ सुथरी जगह अंदर मंदिर के लगा दीजिए। या जो बच्चे पढ़ते हैं, स्टूडेंट हैं, वो अपनी डेस्क टेबल के सामने सरस्वती और गणपति का चित्र लगा लें। आपने देखा भी होगा कोई भी कैलेंडर आता है तो बीच में लक्ष्मी, एक तरफ गणपति, एक तरफ माँ सरस्वती वीणा बांधनी बैठी होती है। ठीक, आप ये जरूर लगाएं। ओम बुम बुधाय नमः इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। और बुधवार के दिन हरी साग सब्जी अपने भोजन में जरूर प्रयोग, प्रयोग में लाएं, इससे अच्छा लाभ मिलेगा। बुधवार के दिन हरी मिठाई कहीं भी बांटें, आपको अच्छा लाभ मिलेगा। ठीक, तो दर्शकों ये थे आपकी राशि से संबंध रखते हुए उपाय।
जो भी करना चाहे कर सकता है, मेल फीमेल, बच्चा बुजुर्ग, कोई भी इन उपायों को करे, इससे आपको विशेष लाभ मिलेगा। उम्मीद करता हूँ इस विशेषांक से कोई ना कोई लाभान्वित जरूर होगा और दिसंबर के बड़े चमत्कृत उपाय हम आपके लिए लेकर के आने वाले हैं, वो हम आपको नवंबर के एंड में बताएंगे। जरूर उन उपायों का आप लोग इंतजार कीजिएगा। जी।
लेकिन फिलहाल नवंबर माह को बेहतर बनाने के लिए मिथुन राशि के जातकों को क्या उपाय अपनाने हैं आपने जाना, उपाय जरूर अपनाएं। यू-ट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर शर्मा जी का मार्गदर्शन प्राप्त करना चाहते हैं, उनसे मुलाकात करना चाहते हैं, संस्थान में कांटेक्ट कर सकते हैं, पर्सनल अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। या वो लोग जो कहीं दूर दराज रहते हैं, मुलाकात नहीं कर पा रहे किसी न किसी रीजन से, तो ऐसे में वो कॉल अपॉइंटमेंट ले लें। कांटेक्ट करने का समय रहेगा सुबह दस बजे से लेकर शाम के छः बजे के बीच में। नमस्कार।
ज़िंदगी के इस प्रवाह में तमाम लोग डिप्रेशन के इस हालात से गुजर रहे हैं। सफलता असफलता अपनी जगह की बात है, लेकिन पता नहीं किन कितने सारे लोगों को इन्होंने डिप्रेशन से उबारा है, नया मोटिवेशन दिया है काम का। इनका जो एक अनुभव था कि एक मेरी बातें इनसे लगातार कभी कभार हो जाया करती हैं। एक दिन मेरी बात हो रही थी, अचानक इन्होंने प्रश्न किया कि क्या आपके यहाँ कौवे आ रहे हैं? मैं बहुत तेज़ चौंका। करीब चार पाँच दिनों से कौवों का झुंड मेरे घर पे मंडरा रहा था। मैं यही सोचने परेशान था, ये शुभ है अशुभ है, क्या चीज़ है। तो मैं इनसे मैंने प्रश्न किया कि क्या मैंने आपको बताया कि मेरे घर में कौवे आ रहे हैं? कहने नहीं, मुझको दिखाई पड़ रहा है। तो कुछ तो अलौकिक है इनमें। दूसरा क्या है जो इनका उद्देश्य है, जब महाकुंभ में आए थे, मेरी इनसे वार्ता हुई, तो मैंने इनका उद्देश्य जानना चाहा कि किस उद्देश्य के लिए आप काम कर रहे हैं। तो जो उद्देश्य उन्होंने मुझको बताया, मैं मन से इनके उद्देश्य के साथ जुड़ गया। इनके साथ तो जुड़ा था ही, अब इनके उद्देश्य के साथ भी हूँ मैं।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।